हेलो फ्रेंड्स, तो क्या आप अगर अपने घर में पेंट कराने का सोच रहे हैं तो सबसे पहले जो आपको चीज़ होने वाली है वो है कन्फ्यूजन, क्योंकि मार्केट में इतने टाइप के पेंट्स हैं। अगर मैं खुद सिर्फ asian paints ब्रांड की बात करूं तो उसमें इतनी सीरीज़ है जिसका कोई हिसाब नहीं है। और आप जब पेंट कराने का सोचोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि अगर ऑफिस में पेंट करा रहे हैं तो कौन सा पेंट कराएं, इमल्जन कराएं कि distemper कराएं, घर में करा रहे हैं रॉयल कराएं तो रॉयल की इतनी सारी सीरीज है, कौन सा पेंट कराएं। तो आज का टॉपिक का मोटिव यही है कि मैं आपको बता सकूं कि कौन सा पेंट किस लोकेशन के हिसाब से कैसे कराना चाहिए और उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं। जैसे अगर घर में छोटा बच्चा है तो कौन सा पेंट कराएं, अगर आपको अपनी फील अच्छी चाहिए तो कौन सा पेंट कराएं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल interior coach पे और मैं हूं आपका interior coach and building consultant Manish Sehrawat. तो asian paints की जो सीरीज़ है उसमें सबसे पहले जो सीरीज़ आती होती है distemper सीरीज़। इसमें सबसे पहले आता है ट्रैक्टर ऊनो, स्पार्क, एक्वालॉक। ये सबसे इकोनॉमिकल या चीप रेंज जो मैं कहूँगा वो होती है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं ट्रैक्टर ऊनो की। इसकी जो एक बीस लीटर की बाल्टी का रेट है वो करीब होता है आठ सौ से हज़ार रुपये। ये रेंटल प्रॉपर्टी या स्टोर्स में लगाया जाता है। ये एक लीटर सौ से एक सौ बीस स्क्वायर फीट कर लेता है। शेड इसमें नौ सौ ज़्यादा है, लेकिन फिनिशिंग इसकी अच्छी नहीं है। अगर मैं रेटिंग दूँ तो दो ही दूंगा इसको दस में से। ये पेंट वॉशेबल नहीं होता है। अगर आपको कहे कि ये Washable Paint है तो आपको बात नहीं माननी है, और ना ही ये Plastic Paint की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट जो पेंट आता है वो आता है हमारा ट्रैक्टर स्पार्क। इसकी जो बाल्टी का रेट होता है वो करीब होता है पंद्रह सौ से सोलह सौ साठ रुपये के बीच में। अगेन ये रेंटल प्रॉपर्टी के लिए ही यूज़ होता है, स्टोर्स में, shops में, घर में भी आप चाहे तो करा सकते हैं, लेकिन उसमें जो फील है वो उतनी नहीं आएगी। बट फिर भी अगर आपका पॉकेट साइज कहता है तो आप इसको भी घर में करा सकते हैं। फिनिशिंग को इसको हम एक पॉइंट ज़्यादा दे सकते हैं, दस में से तीन नंबर हम इसको दे सकते हैं। अगेन ये पेंट भी वॉशेबल नहीं होता है, इसकी लाइफ एक ईयर की होती है और ये Plastic Paint में नहीं आता है। थर्ड जो पेंट आता है वो ट्रैक्टर स्पार्क एडवांस आता है, लेकिन ये उससे थोड़ा सा ज़्यादा है। इसमें बस एक दो चीज़ें ही बदल दी गई हैं, बट इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं कहूँगा कि अगर आप एडवांस सोच रहे हैं तो उससे बढ़िया आप ट्रैक्टर स्पार्क ही लगाएं, क्योंकि इसमें कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट जो asian paints की सीरीज आती है वो है इमल्जन सीरीज। इसमें तीन टाइप के पेंट होते हैं, tractor emulsion, tractor emulsion advance and tractor emulsion shine. तो सबसे पहले बात करते हैं tractor emulsion की। इसकी एक बाल्टी का जो रेट होता है वो होता है अप्रॉक्स दो हज़ार से तेईस सौ रुपये। लोकेशन अगेन इसे हम घर में और रेंटल में दोनों में यूज़ कर सकते हैं। रेंटल में हम इसे वहाँ यूज़ करेंगे जहाँ अगर आपको अपने क्लाइंट्स को अट्रैक्ट करना है या फिर आपका अच्छी सोसाइटी में और जहाँ पे अच्छे क्लाइंट्स आते हैं वहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। इसकी कवरेज अगेन distemper के मुकाबले सेम होती है, लेकिन इसमें जो कलर वेरिएशन है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। सोलह से ऊपर भी आपको शेड मिल जाएंगे। इसकी जो फिनिशिंग है उसमें हम एक पॉइंट बड़ा कर सकते हैं, distemper से ये थोड़ा सा अच्छा होता है, तो इसको हम देंगे दस में से चार रेटिंग। अगेन ये पेंट जो है वो वॉशेबल नहीं होता है, लेकिन इसकी जो लाइफ है वो distemper से ज़्यादा है। distemper अगर एक साल है तो इसकी लाइफ डेढ़ साल से दो साल की होती है। दो साल से पहले आपको पेंट कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये Plastic Paint की कैटेगरी में आधा आधा आता है, सिक्सटी परसेंट ये प्लास्टिक होता है, फोर्टी परसेंट ये distemper होता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम tractor emulsion एडवांस की।
इसकी जो एक बाल्टी का रेट है दो हज़ार से छब्बीस सौ होता है। ये अगेन सेम प्रॉपर्टीज इसकी सारी सेम है, इसमें कोई खास अलग से फर्क नहीं आएगा। इसकी फिनिशिंग थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी हो जाती है, लाइफ स्पैन सेम रहता है और प्लास्टिक distemper रहता है। इसमें जो एक पॉइंट एक्स्ट्रा आता है वो ये होता है कि ये एंटी फंगल की प्रॉपर्टी इसमें आ जाती है कि अगर कहीं सीलन आ गई और आप घर पे नहीं है तो इसमें कोई एंटी फंगल नहीं होगा, क्योंकि उसे बाद में ठीक करने में बहुत खर्चा आता है, तो ये चीज़ नहीं आएगी एडवांस के साथ। नेक्स्ट जो आता हुआ था ट्रैक्टर शाइन। अगर आप थोड़ा सा और अच्छा जाना चाह रहे हैं तो इसकी जो बाल्टी का रेट है दो हज़ार से छब्बीस सौ होता है। इसमें जो एक अलग से फीचर है वो आप नाम में समझ सकते हैं कि जब आप पेंट करेंगे तो एक शाइनिंग सरफेस आएगा और जो आपको फील मिलेगी घर के अंदर या रेंटल प्रॉपर्टी के अंदर वो थोड़ी सी अच्छी मिलेगी। तो इसको हम एक पॉइंट बड़ा कर सकते हैं, इसको हम कर सकते हैं दस में से पांच नंबर इसको दे सकते हैं। ये Washable Paint होता है, ये वन टाइम वॉशेबल है, मतलब कि अगर कोई दाग धब्बा लग गया इस पर तो आप एक बार उसे गीले कपड़े से साफ कर सकते हैं, बार बार नहीं कर सकते, नहीं तो पेंट धीरे धीरे पील ऑफ होना शुरू हो जाएगा। इसकी लाइफ दो साल तक होती है, दो साल से पहले आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन प्लास्टिसिटी पेंट की सेम रहती है और इसमें एंटी फंगल का ऑप्शन भी है। अब जो नेक्स्ट asian paints की सीरीज आती है उसे हम कहते हैं tractor emulsion premium सीरीज या apcolite सीरीज, आपने सुना भी होगा ये नाम। तो इसमें टोटल पांच टाइप के पेंट होते हैं। पहला पेंट जो आता है होता है tractor emulsion premium या apcolite premium emulsion paint. ये थोड़ा सा हाई एंड पेंट में आ जाता है, या मैं कहूंगा आप अपने ऑफिस, प्राइवेट अगर आपका ऑफिस है आप उसमें कराएं, नहीं तो फिर आप अपने घर के अंदर कराएं। लेकिन इस पेंट को वहीं करें जहां पे लोग ज्यादा नहीं आने वाले, क्योंकि पेंट महंगा पेंट है। अगर आप इसे लोकल एरिया में कराओगे जहां पे बहुत ज्यादा लोग आएंगे तो ये पेंट जल्दी गंदा हो जाएगा और आपको दोबारा पेंट कराने के लिए और ज्यादा पैसे लगाने पड़ेंगे। तो इसकी जो बाल्टी का रेट होता है वो होता है साढ़े चार हजार से चार हजार नौ सौ रुपए। कवरेज इसकी एकदम सेम है, शेड्स भी सेम है, लेकिन जो हम इसकी फिनिशिंग है उसको हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे। इसको हम देंगे दस में से छह नंबर। अगर इमल्जन आप इस पेंट को लगाओगे तो इसमें जो फिनिश आएगी वो आपकी matt finish आएगी। इसमें जो एक नई चीज ऐड हो जाती है इस पेंट की रेंज में वो होता है कि ये तीन से पांच बार वॉशेबल होता है। इसकी जो लाइफ है वो बढ़ जाती है, दो से ढाई साल की इसकी लाइफ हो जाती है और ये कंप्लीट plastic paint होता है, इसलिए हम इसे वॉशेबल भी रख सकते हैं। कुछ इसकी एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज है, वो एक एंटी फंगल और एक स्टेन गार्ड भी होता है, इस पे दाग धब्बे इजीली से नहीं आते हैं। नेक्स्ट जो आता है वो आता है apcolite सैटिन। अब आप नाम से समझ ही गए होंगे, सैटिन का मतलब हो गया कि ये थोड़ा सा सैटिन लुक में आएगा। मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ कि सैटिन, शीन, शाइन, मैट ये कौन सी फिनिशेज होती है और हाई ग्लॉस कैसे फिनिश दिखती है। इसकी ये पेंट थोड़ा सा महंगा होता है, बावन सौ से सत्तावन सौ रुपये तक का आता है। इसे आप घर में अगेन पर्सनल ऑफिस में कहीं भी कर सकते हैं। बाकी प्रॉपर्टीज इसकी सारी सेम है, बस इसकी जो फिनिश है वो satin finish आ जाती है और इसमें कोई खास ऐसा फर्क नहीं है। नेक्स्ट जो हमारा पेंट आता होता है apcolite शाइन। अगेन इसका रेट सेम है, बस इसमें अगेन नाम से आप समझ पा रहे होंगे इसमें थोड़ी सी चमक आ जाती है, ये थोड़ा सा ब्राइटर पेंट होता है। बाकी अगेन इसकी भी प्रॉपर्टी सारी सेम होती है और एक इसका लाइफ थोड़ा बढ़ जाता है, ढाई से तीन साल की इसकी लाइफ हो जाती है। नेक्स्ट जो पेंट आता है वो आता है आपका apcolite हैवी ड्यूटी इमल्जन। ये भी एक पेंट सेम ही है, इसमें कोई खास फर्क नहीं है, बट जो एक खास फर्क है, अगर आपके यहाँ पे थोड़ा मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा आता है दीवारों में तो मैं रिकमेंड करूंगा आप इसी पेंट को लगाएं।
इससे फायदा क्या होगा आपको, एक तो स्टेन नहीं आएंगे, हेयर लाइन क्रैक नहीं आएगी, और इस पेंट की जो खास चीज़ है वो है कि ये आराम से वियर और टीयर प्रॉपर्टी में नहीं आता है, मतलब कि क्रैक्स डेवलप नहीं होंगे, पेंट जल्दी से फटेगा नहीं। जो आपने देखा होगा कि पपड़ी जो है वो अपने आप निकल निकल के गिरने लग जाती है, वो इस पेंट के केस में नहीं होगा, इसलिए इसका नाम भी हैवी ड्यूटी इमल्जन रखा गया है और आपके पेंट की लाइफ इससे बढ़ जाएगी। नेक्स्ट जो आता है apcolite ऑल प्रोटेक्ट, ये इस सीरीज का सबसे महंगा पेंट है। वो इसलिए क्योंकि आप देख रहे होंगे मैंने इसमें लिख दिया ये फायर रिटार्डेंट पेंट होता है, क्योंकि ये जब अगर सपोज कीजिए घर में कभी आग लग गई तो ये फ्लेम्स को बढ़ने नहीं देता है, ये उतनी जल्दी से आग नहीं पकड़ता है, इसलिए ये अब तक का इस सीरीज का सबसे महंगा पेंट आता है। ये I think सत्तावन सौ अट्ठावन सौ रुपये का आता है, बट ये इसके रेट फ्लक्चुएट होते रहते हैं, हर कोई इसे यूज नहीं करता है। बाकी इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो सारी सेम। नेक्स्ट जो आता है, अब आती है सीरीज हमारी आती है वो है asian royal. आप नाम से ही समझ रहे होंगे कि royal मतलब कि लग्जरी पेंट है ये हमारा। अब इस लग्जरी पेंट में जो सबसे पहला पेंट आता है वो रॉयल लग्जरी इमल्जन। इसकी जो फिनिश मिलेगी वो आपको थोड़ी सी मैट शीन टाइप फिनिश मिलेगी। इसकी जो बकेट का रेट है वो आठ हज़ार से साढ़े आठ हज़ार रुपये है। ये बहुत लग्जरी फील देगा, कवरेज सेम है, शेड्स थोड़े से बढ़ जाते हैं, लेकिन जो इसकी फिनिशिंग है उसे मैं नंबर दूंगा दस में से नौ नंबर। अगेन ये Washable Paint है, पांच से ज़्यादा बार वॉश हो सकता है। इसकी जो लाइफ है वो चार साल से ज़्यादा है। ये एंटी फंगल, लेकिन अब जो इसमें मेन चीज़ जुड़ जाती है वो होती है टेफ्लॉन कोटिंग नाम की एक शीट। जब हम पेंट करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो टेफ्लॉन कोटिंग इसमें लेयर अपने आप चढ़ जाती है, जिससे कि इस पे स्टेन, इसकी लाइफ वो बढ़ जाती है, स्टेन नहीं आते हैं और काफ़ी हाई स्ट्रेंथ हो जाती है पेंट की, तो आसानी से ये खराब भी नहीं होता है। सेकंड आता है लग्जरी इमल्जन मैट। अब ये भी सेम ही है, थोड़ा सा पैसों में फर्क आ जाता है, बस इसकी जो फील है वो matt finish में आती है। matt finish में आपको दिखा चुका हूँ वो कैसी होती है। बाकी इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो सारी सेम है, इसमें कुछ खास अलग ऐसा नहीं है। थर्ड जो आता होता है लग्जरी इमल्जन shyne, ये भी अगेन सेम है, थोड़ा सा पैसों में फर्क है, सारी प्रॉपर्टी सेम है, बस जो इसकी पेंट में चमक है वो थोड़ी सी ज़्यादा आ जाती है। और ये पेंट थोड़ा सा, अगर आपको थोड़ा शाइनिंग पेंट पसंद है तो ये आप इस पेंट को लगा सकते हो। बाकी मुझे पर्सनली satin finish बहुत पसंद है, आप बता सकते हैं कमेंट में कि आपको कौन सा पेंट पसंद है। नेक्स्ट जो asian paints ने पेंट निकाला वो royal health shield and asthma allergy friendly. अब इस पेंट में जो सबसे बड़ी चीज़ है वो ये है, इसके नाम से ही पता चल रहा है। अब asian paints कहता है कि ये जो पेंट है ये आप बैक्टीरिया को मारता है, एंटी फंगल होता है, इसमें सिल्वर आयन टेक्नोलॉजी बेस्ड है। अब मुझे नहीं पता है कि ऐसा ये करता है या नहीं करता है, बट अगर asian paints कह रहा होगा तो ऐसा होता होगा। बाकी आप कमेंट में बता सकते हैं कि क्या आपने अगर ये लगाया है और लगाया तो क्या आपने ऐसा कुछ फील किया है। नेक्स्ट जो asian paints का अब तक सबसे महंगा पेंट है वो है रॉयल एस्पायरा। ये पेंट बहुत ही महंगा होता है और इसके लिए जो बेस बनाना पड़ता है वो भी बहुत ही महंगा बनता है, क्योंकि इसकी जो फिनिश है वो बहुत प्रीमियम क्वालिटी की होती है। ये सारे हाई एंड प्रोजेक्ट्स में लगते हैं, रॉयल रॉयल सीरीज जनरली सारे हाई एंड प्रोजेक्ट में लगता है। अब इसकी जो बकेट का रेट होता है बीस लीटर की बाल्टी का, वो होता है करीब दस हज़ार पाँच सौ से साढ़े ग्यारह हज़ार तक। अब इसमें जो दो चीज़ें हैं वो और भी ज़्यादा हो जाती है। टेफ्लॉन कोटिंग की शीट्स जो है वो स्ट्रेंथ जो है वो अच्छी हो जाती है, सिल्वर आयन टेक्नोलॉजी है और ये फ्लेम रिटार्डेंट भी है। तो I hope guys आपको सारी चीज़ समझ आ गई होगी। मैं लास्ट में एक स्क्रीनशॉट डाल दिया है जिससे आप कंपेयर कर सकते हैं क्या चीज़ है या नहीं है, पेंट्स में कौन कौन सी मिसिंग है, कौन कौन सी है। जैसे कि हमारी गाड़ियों के शोरूम्स में होता है कि बेस मॉडल और टॉप मॉडल में क्या क्या है, क्या क्या नहीं है। Till then guys, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और लोगों को बताइए।